हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। मैं हूं भेषराज भट्टराई और आप देख रहे हैं real chef tutorial YouTube channel. इस चैनल में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। सो गाइस, आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि मलाई चाप कैसे बनाया जाता है। आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को बिल्कुल सरल इजी तरीके से बताने वाला हूं ताकि आपको बनाने में भी बिल्कुल इजी लगे, समझने में बिल्कुल आसान और खाना भी बहुत टेस्टी बने। तो चलिए गाइस, मैं आज इस वीडियो में आप लोगों को दिखाता हूं कि हम मलाई चाप कैसे बनाने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को जल्दी शुरू करते हैं। सो मलाई चाप बनाने के लिए अभी मैं सिर्फ चार पीस सोया चाप के पीस ले रखा हूँ, क्योंकि हम एक प्लेट में चार पीस देते हैं। और साथ में मैं आप लोगों को लास्ट में हम ये क्या प्राइस में बेचते हैं वो भी सब डिटेल बताने वाला हूँ। और ये चाप आपको मार्केट में बहुत आसानी से मिल जाता है और ये काफ़ी सस्ता भी मिल जाता है, लगभग नब्बे से सौ रुपये किलो आपको मिल जाता है। सो इसलिए आपको इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट मिल जाता है। सो गाइज, सोया चाप बनाने के लिए हम सबसे पहले सोया चाप को उबालते हैं, इसलिए उसके लिए हम सबसे पहले पानी को उबालेंगे। सो इतना हमने पानी ले लिया है, तो हम इसको उबालने देते हैं। उसके बाद हम इसमें सोया चाप डालेंगे। सो गाइस, देख सकते हैं पानी उबल चुका है। सो इसमें मैं अब सोया चाप को डालने वाला हूँ। सो गाइस, इस तरीके से आपको पानी उबलने के बाद सोया चाप को डालना है और उसको कम से कम दस मिनट के लिए उबलने देना है। एक तरफ हमने सोया चाप को उबलने के लिए रख दिया है। सो उसको बाद में हमें मैरिनेशन करना होता है। सो इसलिए हम अब उसके लिए मैरिनेशन तैयार करने वाले हैं। सो चलिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि हम मैरिनेशन उसके लिए कैसे तैयार करते हैं। सो गाइस, इसका मैरिनेशन तैयार करना बहुत ही ज़्यादा आसान है। सो उसके लिए देख सकते हैं मैं हैंकर दही यूज डालने वाला हूँ सबसे पहले। सो लगभग एक चम्मच बड़ा मैंने दही डाल लिया है। फिर इसमें एक चम्मच मैं अमूल क्रीम डालूंगा। फिर मैं एक चम्मच इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डालने वाला हूँ, देख सकते हैं इस तरीके से। फिर इसमें मैं हरी मिर्च पीस के रख रखा है थोड़ा सा, इसको भी डालने वाला हूँ सो स्पाइसी के लिए। और मैं इसमें डालने वाला हूँ कस्तूरी मेथी और इलायची को मैंने एक जगह पीस रखा है। सो आधा चम्मच मैं इसमें ये डालने वाला हूँ। फिर मैं इसमें डालने वाला हूँ नमक। नमक आपको टेस्ट के हिसाब से डालना है। साथ में मैं डालने वाला हूँ ब्लैक पेपर। अगर ब्लैक पेपर ब्लैक पेपर की जगह अगर वाइट पेपर हो तो ज़्यादा अच्छा है। सो ये डालने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल यूज़ करने वाला हूँ, देख सकते हैं। ये सारा डालने के बाद हम सिंपल इसको मिलाएंगे। तो आप इसमें काजू पीस के भी डाल सकते हैं, काजू काजू को गर्म पानी में भिगो के उसका पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं। और वैसे भी ये भी काफ़ी अच्छा है, देख सकते हैं इस तरीके से हमें फेंटना है और ये हमारा मैरिनेशन बिल्कुल तैयार है, बहुत ही आसान और इजी तरीके से। सो गाइज, वाइट मैरिनेशन बहुत सारे तरीके से बनाया जा सकता है, लेकिन हम बनाते हैं बिल्कुल सिंपल तरीके से। सो हमारा सोया चाप भी उबल चुका है, तो चलिए जल्दी से उसको अब निकालते हैं। सो गाइस, देख सकते हैं इस तरीके से हमारा सोया चाप बिल्कुल अच्छी तरीके से उबल चुके हैं। इनको हमने लगभग दस मिनट तक उबाल लिया है। तो इसको निकालते हैं, बाहर रखते हैं और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। सो गाइज, हमने सोया चाप को उबाल लिया है और ये ठंडे भी हो गए हैं। सो अब हम इसको काटेंगे। सो इसको पहले इसका जो डंडी है ये निकालते हैं, देख सकते हैं इसमें जो डंडी लगे होते हैं।
सो इसके डंडी हमने निकाल दिए हैं। अब देख सकते हैं जो इसके ये ये वाला पार्ट पार्ट है साइड वाला, इसको हम काट के फेंकेंगे। जो हल्का सा साइड से इसको इस तरीके से हम काट देंगे। तो इस तरीके से हमने हल्का हल्का इनके साइड को काट दिए हैं। अब हम इनके छोटे छोटे पीस करेंगे। छोटे मतलब देख सकते हैं हम इसके इस तरीके से पीस करेंगे। हमने इसके जैसे चार पीस कर दिए हैं। तो किसी को अगर लगता है कि तीन पीस ठीक है तो तीन पीस, नहीं तो हम चार पीस ही करते हैं। सो गाइस इस तरीके से आपको सोया चाप को काटना है। देख सकते हैं इतने बड़े साइज़ में हमने इसको काट लिए हैं। अब हम इसको मैरिनेशन में अच्छी तरीके से मलेंगे। देख सकते हैं जो हमने मैरिनेशन तैयार किया है इसको हम इसमें डालेंगे, फिर इसको अच्छी तरीके से मलेंगे। सो गाइस इस तरीके से अब हम इसको कम से कम आधी घंटे के लिए रखेंगे इसी तरीके से। सो गाइस इस तरीके से हमने सोया चाप को मैरिनेट करके रखे हुए आधा घंटा हो गया है। अब हम इसको तंदूर में लगाने वाले हैं। सो इससे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि रेस्टोरेंट में ये सब कस्टमर के ऑर्डर आने के बाद करना पॉसिबल नहीं है। रेस्टोरेंट में बहुत सारे तैयारियाँ पहले से करना होता है। जब हमारा शॉप ओपन होता है तब तक हमारी पहले से ऑलरेडी चीज़ तैयारी होती है। जैसे कि हम चाइनीज़ में चाउमीन वगैरह उबाल के रखते हैं, कटिंग वगैरह करके रखते हैं, फ्राइड राइस वगैरह हम उबाल के रखते हैं और Chilli potato के लिए हम फ्रेंच फ्राई आलू वगैरह काट के उसके फ्रेंच फ्राई तैयार करके रखते हैं। इसी तरीके से तंदूर में भी हम मैरिनेट वगैरह करके इस तरीके से तैयार करके रखना होता है ताकि जैसे कस्टमर का ऑर्डर आता है उसके बाद हम फटाफट सीख में लगा के तंदूर करके दे सकते हैं। तो चलिए गाइस अब इसको हम जल्दी से सीख में लगाने वाले हैं। तो इसके लिए हमने एक सरिया ले रखा है। सो हमारा मैरिनेट पहले से तैयार है और इसमें हम थोड़ा सा प्याज वगैरह भी डालेंगे। सो देख सकते हैं इस तरीके से हम इसमें हल्का सा प्याज भी डालेंगे जिसकी वजह से हमारा जो सोया चाप है और भी अच्छा लगेगा। सो इसके लिए हमने प्याज को भी हल्का सा मैरिनेट में मिक्स करेंगे। प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर ले रखा है हमने। तो सबसे पहले हम प्याज को लगा लेते हैं, फिर हम इस तरीके से सोया चाप को इसमें लगाएंगे। सोया चाप बनाना बहुत ही आसान है, ये खाने में भी काफ़ी टेस्टी होता है। इस तरीके से हमने दो सोया चाप लगा लिया। तो प्याज और टमाटर करके एक जगह मैंने इस तरीके से लगा रहा हूँ। सो गाइस इस तरीके से देख सकते हैं मैंने सोया चाप को बिल्कुल सीख में लगा दिया है बहुत ही बढ़िया तरीके से और देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। और जो भी इसमें मसाला था तो सारा मैंने इसमें अच्छी तरीके से लगा दिया है। तो इधर हमारा तंदूर भी गर्म है, तो चलिए मैं अब इसको तंदूर में लगा देता हूँ। सो गाइस इस तरीके से मैंने इसको तंदूर में लगा दिया है और इसको पकने के लिए सात से आठ मिनट तक लग सकते हैं। आपको बीच बीच में चेक करना है। तो आपको जब लगेगा कि ये बिल्कुल परफेक्ट पक चुका है सो आपको निकालना है। सो बीच में इससे पहले आपको एक बार बटर जरूर लगाएं।
सो देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरह से सिक रहा है। अभी लगभग दो से तीन मिनट हुए हैं और वो बहुत ही प्यार से ऊपर से नीचे तक बराबर सिक रहा है। इसको अभी थोड़ी देर और सिकने देते हैं। सो गाइस पाँच से छः मिनट हो गए हैं। सो देख सकते हैं ये बहुत ही अच्छे तरीके से पक चुका है। सो एक बार हम हल्का सा इसमें बटर इसमें अप्लाई करेंगे, फिर इसको दोबारा तंदूर में रखेंगे। सो एक बार एक मिनट के लिए और हम इसको इसी में रखेंगे। सो गाइस फाइनली हमारा सोया चाप बिल्कुल तैयार है। सो हम इसको निकालने वाले हैं। सो आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा सोया चाप पक चुका है और देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है, देख सकते हैं। तो चलिए गाइस इसको अब हम फाइनली इस बाउल में निकाल रहे हैं जिसमें हमने इसका मैरिनेट तैयार किया था। सो आप देख सकते हैं गाइस इस तरीके से हमने इस बाउल में निकाल लिया है और इसमें खुशबू भी बहुत ही अच्छी आ रही है और देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। सो अब हम इसमें डालने वाले हैं चाट मसाला। सो देख सकते हैं इस तरीके से हम इसमें चाट मसाला डालेंगे। फिर हम डालेंगे इसमें बटर। बटर हम थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ करेंगे इसमें। फिर हम इसमें डालेंगे अमूल का क्रीम। अमूल का क्रीम भी हम थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ करेंगे, लगभग हमने डेढ़ चम्मच इसमें अमूल का क्रीम डाल लिया है। और ऊपर से हम डालेंगे इसमें धनिया और फिर हम इसको अच्छी तरीके से एक बार मिलाएंगे। सो तो गाइस देख सकते हैं इसका रिजल्ट। तो देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त लग रहा है। तो चलिए अब इसको एक प्लेट में निकालते हैं। सो गाइस देख सकते हैं कितना बढ़िया यम्मी सोया चाप बन के बनाकर हमने तैयार कर लिया है। सो इस तरीके से हमने प्लेट में लगा लिया है। अब उसमें साथ में हम हरी चटनी के साथ इसको सर्व करने वाले हैं। स्वाद में थोड़ा सा साथ में हरी चटनी डालेंगे। फिर हम इसमें थोड़ा सा साइड में प्याज भी डालने वाले हैं इस तरीके से, और थोड़ा सा नींबू। तो देख सकते हैं इस तरीके से हमारा सोया चाप का प्लेट बनकर बिल्कुल तैयार है। सो गाइस इस वीडियो में मैंने आप लोगों को दिखाया कि malai soya chaap कैसे बनाया जाता है। अगर इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि इस तरीके से बना हुआ malai soya chaap बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। और इसको हम अपनी दुकान में एक सौ साठ रुपये का एक प्लेट बेचते हैं, जो कस्टमर को काफ़ी ज़्यादा पसंद आता है। सो गाइस उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आज का ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और जाते जाते एक प्यारा सा कमेंट्स होते जाइए। सो गाइस अब करते हैं इस वीडियो को यहीं खत्म। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, सी यू.